जी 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 जब अलहम्दुलिला हमेरी बाबा एक घर खरीदने घर चुन लिया थे शे तो कुछ लोग खुछ मसलमान लोग ऐसे बोल रहे हैं यह जब घर लो तो आप देख लो कि वह वास्टु के इसाब से बराबर है कि नहीं आप वास्टु समझते होंगे भास्तु वास्तु यानि जो हिंदू लोग बोलते हैं शेक कि घर आपका वेस्टर डिरेक्शन में उना चाहिए उस डिरेक्शन में नहीं नहीं हो ठीके आगे यूमाइच बोल रहा है शेक कि आप ऐसे गर लो जो वास्तु के हिसाब से हो क्यूंकि जब आप बेशने जाओगे तो ज्यादातर हिंदू लोगी होंगे जो खरीदेंगे तब आपको नुक्सायत नहीं होगा तो ऐसे सोच रखने है कहां तक सभी है जज़ा कर लए जिए जिए मैं बताता हूँ सवाल मैं वो दोहरा देता हूँ शिख भाई का सवाल ये है कि उनके वालिद साहब को किसी ने मशवरा दिया कि जो आप घर खरीद रहे ना तो वो वास्तों को देख करके खरीदिये क्योंकि जैसे गयर मुस्लिमीन में अकीदा होता है ना शिक डायरेक्शन का इस डायरेक्श वो गयर मुस्लिम ही खरीदेंगे तो आपका नुकसान नहीं होगा नहीं बिल्कुल ये ये अकीदा रखना बिल्कुल भी गलत है और अगर ये बात मान करके आप उस पर अमल करते हैं तो गोया कि उस अकीदे की आप ताइद कर रहे हैं वो जो अकीदा है आप उसकी अकीदे से ठकरा रही है तो हमारे दीन में अकीदे से जादा अहम कोई चीज नहीं है इस तरह से नहुसत का अकीदा रखना या किसी चीज के मुबारक या गेर मुबारक होने का अकीदा रखना बेगेर किसी दलील के ये हमारे अकीदे के मनाफी है ये गेर मुस्लिमों का अ अकीदा है जिसकी हम ताइद नहीं करते हैं और उस मुनियाद पर हम अपने मौामलात नहीं करेंगे और आप ये यकीन रखें कि अगर आप उस अकीदे को रद करके उसका इंकार करके उसकी नफी करके आप अगर कोई मौामला कर रहे हैं तो इंशालला बरकत उसी में होगी औ और आपको इंशालला कोई नुकसान नहीं होगा लहाजा आप उस अकीदे की ताइद ना करें बलकि उसको सिरे से आप रेजक्ट कर दें कि नहीं हम उस बात को नहीं मानते हैं